जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अपने नंबर को बार बार पोर्ट आउट कराने से आप किस प्रॉब्लम में फंस सकते हैं। और आज की वीडियो में आप लोग यहाँ पर जानने वाले हैं कि सिम ऑटोमेटिक डीएक्टिवेट क्यों हो जाता है, ख़राब क्यों हो जाता है, damage क्यों हो जाता है। सभी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिल जाएंगी, तो वीडियो को बिना स्किप किए वीडियो को फुल लास्ट तक ज़रूर देखें। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर बात कर लेता हूँ कि बार बार सिम को पोर्ट आउट कराने से आप किस बड़ी प्रॉब्लम में फंस सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए आपका सिम एयरटेल का है, एयरटेल से आपने वोडाफोन में पोर्ट करा लिया, वोडाफोन में आपने तीन महीने तक सिम को यूज़ किया, फिर आपने उसे जियो में पोर्ट करा लिया, जियो में आपने तीन महीने यूज़ किया, उसके बाद में आपने बीएसएनएल में पोर्ट करा लिया, आपने तीन कंपनियां चेंज कर ली, उसके बाद में आप बीएसएनएल में उस सिम को यूज़ कर रहे हैं, किसी कारणवश आपका सिम damage हो जाता है तब तो निकल आएगा। अगर आपका सिम किसी कारण नब्बे दिन तक यूज नहीं होता है, ना ही उस सिम से कोई कॉल, ना ही कोई एसएमएस, ना ही कोई डाटा यूज़ किया जाता है, तो ऐसे में कंपनी उस सिम को डीएक्टिवेट कर देती है। कंपनी का मानना ये होता है कि नब्बे से एक सौ बीस दिन के अंदर अंदर उस सिम से एक बार दस से पंद्रह मिनट तक कोई कॉल होना चाहिए या दस से पंद्रह मिनट तक डाटा यूज, नेट यूज करना चाहिए। ऐसे में आपका सिम एक्टिवेट माना जाएगा। अगर आपने नब्बे से एक सौ बीस के दिन के अंदर कोई भी ना ही कोई कॉल, ना ही कोई मैसेज, ना ही कोई डाटा यूज़ किया है, तो कंपनी उस सिम को डीएक्टिवेट मानती है और वो उस सिम को दूसरी, मतलब जो, जो सिम होती है उसे डीएक्टिवेट कर देती है और दूसरा सिम रिलीज़ कर देती है। तो ऐसे में एक मेरे कस्टमर का सिम जो था वो damage हो गया था और कंपनी ने दूसरा सिम रिलीज़ करने के लिए एक महीने का टाइम देती है। एक महीने के अंदर अंदर अगर वो सिम को निकलवा लेते हैं तब तो ठीक है, एक महीने के बाद कंपनी उस सिम को रिलीज़ कर देती है। ऐसे में मेरे पास वो कस्टमर आया, तब मैंने देखा कि उसका सिम तो बीएसएनएल का है और मैं एयरटेल में इसको किस तरह से निकालूंगा। मैंने उससे पूछा कि आपका सिम कौन सी कंपनी का था, तो बोला था जब मैंने सिम को ख़रीदा था तब ये एयरटेल का था, उसके बाद में मैंने इसे जियो में पोर्ट कराया, वोडाफोन, इस तरीके से मैं पोर्ट कराता ही पोर्ट कराता चला गया और मेरा सिम बीएसएनएल में आके ऑटोमेटिक बंद हो गया। मुझे बीएसएनएल वालों ने बोला था कि आप एयरटेल के पास जाइए, एयरटेल के जो रिटेलर हैं उनके पास जाइए, वहाँ से सिम आपका स्वेप हो जाएगा। मैंने उस नंबर को एंटर किया, एंटर करने के बाद मैंने उस सिम को स्वैप किया तो एयरटेल में सिम वो निकल गया। तो ऐसा होता है कि ज़्यादा बार पोर्ट आउट कराने से आपका जो सिम जो जिस भी कंपनी से आप लेते हैं उसी कंपनी में वो सिम ऑटोमेटिक चला जाता है। कुछ कस्टमर के साथ ऐसा भी होता है जैसे उसने मतलब एक, जैसे जियो का सिम है उसने एयरटेल में पोर्ट कराया, वोडाफोन में पोर्ट कराया और पोर्ट कराने के बाद सिम का एक्टिवेशन जब होता है और एक्टिवेशन होने के बाद सिम ऑटोमेटिक damage हो जाता है। तो ऐसे में भी यही होता है कि बार बार पोर्ट आउट कराने से आपके आईडी से जो भी सिम फिर ख़रीदा जाएगा वो सिम एक्टिवेशन करते ही टाइम, एक्टिवेशन जैसे सिम हुआ उसके बाद में सिम बंद हो जाता है। तो ज़्यादा बार पोर्ट आउट कराने से आप इस प्रो-, बड़ी प्रॉब्लम में फंस सकते हैं। तो सिंपल सी बात आप एक ही जान लीजिए, मान लीजिए आपके एयरटेल कंपनी का सिम है, आपको पोर्ट आउट कराने की पहली बात तो कोई ज़रूरत नहीं। अगर नेटवर्क ही कम या स्लो, बहुत ज़्यादा स्लो है तो आप दूसरी कंपनी में जा सकते हैं। अगर आपके पास नेटवर्क का कोई दिक्कत नहीं है, आपको प्लान की दिक्कत है। तो ऐसे में आप अपनी कंपनी के पास पोर्ट का मैसेज भेज सकते हैं। भेजने के बाद आपके पास कंपनी का कॉल आएगा। आप कंपनी से कह सकते हैं कि मेरे इस सिम पर कोई भी ऑफ़र सही नहीं चल रहे हैं, बहुत बड़े बड़े ऑफ़र आए जिसमें मुझे रिचार्ज कराने में प्रॉब्लम आ रही है। तो ऐसे में कंपनी आपके नंबर पर बहुत ही सस्ते प्लान लॉन्च कर देगी और चाहो तो आप उस कंपनी से एक या दो महीने के लिए अपना सिम भी फ्री करा सकते हैं। आपको बोल देना है कि मैं इसलिए उस कंपनी में जा रहा हूँ, वहाँ पर मुझे दो महीने या तीन महीने का डाटा, नेट कॉलिंग सब कुछ फ्री मिल रहा है, इसीलिए मैं उस कंपनी में जाना चाहता हूँ। तो ऐसे में कंपनी आपको एक से एक महीना या दो महीने का ऐसे डाटा और नेट डाटा सब कुछ बिल्कुल फ्री कर देती है। तो आप ऐसा भी कर सकते हैं। अब कम अब मैं आज की वीडियो में आप लोगों को ये भी समझा देता हूँ कि सिम डीएक्टिवेट होने के कारण क्या होते हैं। जो जिन लोगों के सिम चलते चलते डीएक्टिवेट हो जाते हैं, damage हो जाते हैं, बस उनका सिंपल सा कारण यही है, वो अपनी एक आईडी से बार बार sim port आउट कराते हैं। तो ऐसे में उनकी आईडी से किसी का भी सिम, जो उनकी आईडी पे चाहे एक सिम हो चाहे दो सिम हो, ऑटोमेटिक किसी भी टाइम बंद हो सकता है। तो बार बार पोर्ट आउट कराने से आपकी आईडी पर जैसे दो सिम है या तीन सिम है, उन सिम में से कोई ना एक सिम ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। क्योंकि ऐसा कंपनियां इसलिए करती हैं क्योंकि कंपनी को भी पता चल जाता है कि इस आईडी से बार बार sim port आउट क्यों हो रहा है। क्योंकि जब भी हम पोर्ट का मैसेज भेजते हैं तो बस एक ही कंपनी के पास मैसेज जाता है जहां से हमें पोर्ट की परमिशन मिलती है। तो आई होप वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना, चैनल पर नया तो चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को भी प्रेस कर देना। मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, जब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।